आज हम शुरू करेंगे UPPCS ROARO के लिए test series number 2 जो की geography से related है इससे पहले हम ROARO की test series number 1 जो की history से related थी उसे cover करा चुके हैं यदि आपने हमारी वीडियो नहीं देखी है तो आप हमारे playlist में जाके हमारी वीडियो को देख सकते हैं और यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आती हैं तो आप हमारे चैनल को like, share, subscribe करना ना बूलें चलिए शुरू करते हैं इसमें सबसे पहला question है निमलिकित ग्रहों को उनकी सूरे से बढ़ती दूरी के बढ़ती क्रम में व्यवस्तित कीजिए और नीचे दिए कूटों में सही उत्तर चुनें पहला ब्रस्पती, दूसरा शनी, तीसरा पर्थवी और चौथा शुकुर। आपको बताना है कि सूरे से बढ़ती क्रम में ग्रहों की स्थिति कौन सी है। आपको पता है सूरे से बढ़ती क्रम में सबसे पहले बुध, शुकुर, प्रथवी, मंगर, ब्रस्पती, शनी, अरोन और वरोन आते हैं। इस तरह इसका सबसे पहला शुकुर, दूसरा प्रधवी, तीसरा ब्रस्पती और चौथा शनी इस तरह इसका सही उत्तर होगा 4, 3, 1, 2 4, 3, 1, 2 जोकी option B इसका सही उत्तर होगा next question है, जब दिन और रात की अब्दी बरावर होती है, तब सूर्जे की किलिने सीडी पढ़ती है a. उत्री दुरुप पर, b. भूमत्य रेखा पर, c. देख्षिने दुरुप पर, d. कर्क रेखा पर इसका सही उत्तर होगा option B, अठात, भूमत्य रेखा पर जब दिन और रात की अब्दी बरावर होती है, तब सूर्जे की किलिने भूमत्य रेखा पर सीडी पढ़ती है next question है, सूची एक को सूची दो से सुमिलित करना है, और आपको पताना है कि कौन सा सही सुमिलित दे रखा है इसमें एक तरफ पृत्पत्ति के सिद्धान्त और दूसरी तरफ जिसे उसने पृतिपादित किया है, उसके नाम दे रखा है आपको बताना है कि कौन से सही सुमिलित है निहारी का परिकल्पना, जो कि लापला से संब्दित है ग्रहानो परिकल्पना ग्रहानो परिकल्पना चेंबर लेन तथा मॉल्टन से संबंदित है दोयतारक संकल्पना एच एल रसेल तथा लेटी लेटन से संबंदित है और अंतर तारक धूरू परिकल्पना जो की आटोशमेट से संबंदित है इस तरह इसका सही उत्तर होगा Option C 3, 1, 4 और 2 Next question है परतदार चक्टान के विशे में दिये गए निमलेकित कत्नों पर विचार कीजिए पहला है ये चक्टाने पृधवी की सतय पर जलिये तंतर द्वारा निर्मत होती है दूसरा है इसके निर्माण में पूर्व बिद्यमान चक्टानों का चरण समलित होता है तीसरा परतदार चक्टान जिवाश्म हीन होती है और चौधा इन चक्टानों में परते पाई जाती है आपको बताना है कि इन में कौन-कौन से सही है आपके पास option है इसका सही उत्तर होगा option B अर्थात 1,2,4 यह सही है लेकिन परत्ता चक्टान जिवाश्म हीन नहीं बलकि जिवाश्म रईद होती है मतलब इन में जिवाश्म पाई जाता है इस तरह यह तीसरा गलत होगा next question है निमलिकित में से कौन सम्हू से संबंदित नहीं है A. नीस, B. बालू का पत्थर, C. चूना पत्थर और D. शेल इसका सही उत्तर होगा option A अर्थात नीस बाकी बालू का पत्थर, चूना पत्थर और शेल यह सबी अफसाधी चटान के उधाराण है जबकि नीस एक रूपांत्रे चटान का उधाराण है next question है निमलिकित में से कौन से सक्रिय जौला मुखी है पहला किली मंजारो दूसरा, एटना, तीसरा, मोनोलोगा और चौता किलायो इसका सही उत्तर होगा option D अर्थात, दो, तीन और चार एटना, मोनोलोगा और किलायो यह तीनों ही सक्रिय जौला मुखी है लेकिन कली मंजारो जो की तंजानिया में अवस्थित है यह एक निश्किरिय जौला मुखी है इसके लावा अगर हम इनकी अवस्थिती की बात करें तो एटना जौला मुखी जोकी इटली में इस्थित है इटली के सिसली दिव पर और इसी के साथ मोना लोवा जोकी हवाई दिव अमेरिका में इस्थित है और किलायू जोकी हवाई दिव में अवस्थित है यह संसार का सरवादिक सक्रिय जौला मुखी है कौनसा किलायू नेक्स्ट कुशन है रिक्टर प्यमाने का उप्योग होता है रिक्टर प्यमाने का उप्योग किसका किसका मापन के लिए होता है रिक्टर प्यमाने का उप्योग भूकम्प की तीवरता को मापने के लिए किया जाता है भूकम की तीवतम आपने के दो पेमाने होते हैं पहला है रिक्टर पेमाना और दूसरा है मरकेली पेमाना रिक्टर पेमाने का आविश्कार 1935 में चाल्स एफ रिक्टर ने किया था नेक्स्ट है निमलिखित में से कौन महादीपो के चेतरफल का सही अवरोही किरम प्रस्तुत करता है आपको बताना है कि छेतरफल के महाधीपो का अवरोवी की रहाँ मतलब कि सबसे पहले सबसे बड़ा महाधीप उसके वाद उससे छोटा उसके वाद उससे छोटा आपको ऐसे व्यवस्तित करना है इसमें सही option है option C अफ्रीका, अफ्रीका के बाद उत्तरी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका के बाद अंटार्क्टिका और अंटार्क्टिका के बाद यूरोप यूरोप जो की सब्ते छोटा महादीब है नेक्स्ट है निमलिकित महादीपू में प्रति व्यक्ति भूमी सरवादिक है बताना है कि आपको कौन सा महादीब ऐसा है जिसमें प्रतिवेक्ति भूमी सरवादिक पाई जाती है इसका सही उत्तर होगा आउस्ट्रेलिया आउस्ट्रेलिया में प्रतिवेक्ति भूमी सरवादिक पाई जाती है नेक्स्ट है निमलेकित में से किस एक महादीप में समकून छेत्रफल में मैदानी भाग का पिर्तीशत सरवादिक है इसका चाहि उत्तर होगा यूरोप, यूरोप में चेत्रफल में मैदानी भाग का पृतिशत सरवादिक है और इसी के साथ दक्षिन अपरीखा भी जहां पर मैदानी भाग का विस्तार अधिक है लेकिन पृतिशत, पृतिशता की दरश्टी से ज़ादी बात करें यूरोप में मैदानी भाग का पृतिशत अधिक है जबकि चेत्रफल के दरश्टी से ज़ादी बात करेंगे हम तो दक्षिन अमेरिका में मैदानी भाग अधिक है विश्व की सरवादिक लंबी परवत श्रियनी है इसका सही उत्तर होगा ओप्षन C अर्थात एंडीज एंडीज जोकी दक्षिन अमेरिका में अवस्तित है यह है विश्व की सबसे लंबी परवत श्रियनी है जिसकी लंबाई 1200 किलोमेटर है इसका सरवुच शिखर जोकी अकांका वुआ है एंडीज दक्षिन अमेरिका में साथ देश कोलंबिया, अलजेंटिना, चिली, बोलिविया, पेरू, एकोडोर और वेनेजुएला में विश्तित है और इसका सरवादिक विश्तार चिली में है नेक्स्ट कोशन है आल्प स्परवत शिरिण इन्यमलिक्त में से किस देश का हिस्सा नहीं है आपको बताना है कि आल्प स्परवत इन में से कौन से देश में अवस्तित नहीं है आपके उप्शन है ए फ्रांस, बी जर्मनी, सी इंग्लेंड और चार और बोड़ी ऑस्ट्रेलिया इसका सही उत्तर होगा C, इंग्लेंड आल्प स्परवत का विस्थार फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, एमन, स्वीजरलेंड में है और आल्प स्परवत का सरवोज शिखर जोकी मांट ब्लॉक है जिसकी उचाई 4810 मीटर है लेकिन इसका विस्थार इंग्लेंड में नहीं है इस तरह इसका सही उप्शन C होगा नेक्स्ट है आपको सुमिलित करना है आपको एक तरफ मरुस्थल और दूसरी तरफ उसे संबंदत देश दिये है आपको बताना हैं कि इन में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है इसमें गुबी मरुष्थल जो कि मंगोलिया में अवस्थित है यह एकदम खीक है काराकुम जो कि तुर्कमेनिस्थान में है यह भी ठीक है और Gibson, Australia और तकला मकान उजबिकिस्तान उजबिकिस्तान में ना होकर तकला मकान चीन में अवस्थित है इस तरह इसका सही उत्तर होगा option D next है इसमें आपको बताना है कि सही जोड़ा कौन सा है इसमें एक तरफ देश और दूसरी तरफ उसके घास के मैदान दे रखे है आपको बताना है कि इनमें कौन सा सही दे रखा है Kenya Kenya में कंपोस घास के मैदान पाय जाते है तो यह गलत है क्योंकि कंपोस घास के मैदान ब्राजील की उच्छी भूमी में पाय जाते है केनिया एवं तंजानिया जो की पूर्वी अफ्रीका का भाग है वहां पाये जाते हैं और इस्टेपीज यूएसे में पाये जाता है तो यह गलत है क्योंकि इस्टेपीज यूएसे में नहीं पाये जाता है यह यूरेशिया में पाये जाता है इस तरह इसका सही उत्तर होगा अप्शन B, अर्जेंटिना, पंपास नेक्स्ट है, हॉर्न ओफ अफरीका के अंग है इसका सही उत्तर होगा सोमालिया, इथूपिया और जिबूती हॉर्न ओफ अफरीका, सोमाली प्रायदीब, पूर्वी अफरीका में तिकोना निकला हुआ भाग है इसमें जिबूती, इथूपिया, इरिटिरिया और सोमालिया समलित है यह अरब सागर में सेकडो किलोमेटर तक फैला है और अधन की खाड़ी के तक्षरी किनारे पर इस्तित है यह अफरीकी महादीब का सबसे पूर्वी विस्तार है इसमें आपको एक तरफ देश और दूसरी दरफ उनकी राजधाने दे रखे है आपको बताना है कि इन में से कौन सा सही सुमेलित है सही सुमेलित नहीं है इसमें युगांडा, युगांडा की राजधानी अभुजा नहीं बलकि युगांडा की राजधानी कमपाला है और अभुजा जो की राजधानी है नाइजीरिया की इस तरह इसके A, C और D इस तरह इसके option A, B और D सही सुमेलित हैं लेकिन D जो की गलत सुमेलित है नेक्स्ट है निमलिकेत में से किस अफरीकी देश की सीमा वहमत्य सागर में नहीं मिलती है इसका सही उत्तर होगा option C नाइजर नाइजर की सीमा मुझार सागर में नहीं मिलती है नाइजर एक इस्थलबद देश है नेक्स्ट है ग्रेट सॉल्ट जील कहां इस्थिद है ग्रेट सॉल्ट जील सेंट राजय अमेरिका के उटहा राजय में इस्थिद है है इस तरह इसका सही उत्तर होगा option D USA एक सो इसकी लवरता 220 ग्राम प्रती लेटर है next है एशिया की निमलिकित में से कौन सी नदी दक्षण को दक्षण की और प्रवाइद होती है option A आमूर, option B लेना, option C साल्वीन और option D ओव इसका सही उत्तर होगा option C अर्थात साल्वीन साल्वीन अपने उद्गम छेतर से दक्षण की और प्रवाइद होते हुए अड़मान सागर में समुत्र में मिल जाती है इसके अलावा वाकी तीन नदियां जो की अमूर, लीना तथा ओव अपने उद्गम छेतर से उत्तर की और प्रवाइद होती है next question है विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की जील है इसका सही उत्तर होगा option C सुपीरियर विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की जील सुपीरियर जील है जो की कनाड़ा और स्रेंक्त राज्य अमेरिका के मद्धे इस्तित है यह हैं पाँच जीलों से मिलकर बनती है इसमें सुपीरियर, मिशिगन, यूरॉन, इरी वा ओंटेरियो समलित है next है इसका सही उत्तर होगा option D अर्थाद B और C दोनों, स्ट्रेटोस्फेर और ओजोन की परत जो की सुपीरियर से निकलने वाली विनाश्कारी रेडियेशन से हमारी सुरक्षा करती है next है सुची एक को सुची दो से मिलाना है आपको बताना है कि इनमें कौन सा सही सुमेलित दे रखा है एक तरफ तुफान और दूसी तरफ उसे सम्मधित देश दे रखे है आपको बताना है कि इनमें कौन सा सुमेलित है विली विली का सम्मध और और टाइफून जो की चीन से सम्मधित है इस तरह इसका सही उत्तरोगा option बी, अठाद, दो, चार, एक और तीन नेक्स्ट है, निमलिकित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है आपको एक तरफ चलने वली हवाएं और दूसरे तरफ उन से सम्मंदित छेतर दे रखें आपको बताना है कि कौन सा इसमें सही सुमेलित नहीं है फॉन, आल्पसपरवत, जो कि एकदम ठीक है सिमूम, अरवमरुस्थल, यह भी ठीक है सांता आना, नियूजिलैंड, सांता आना, नियूजिलैंड नहीं बलकि दक्षिनी कैलिफोर्निया में चलने वाली शुष्क इस्थानिय पावन है इसलिए उप्शन C गलत है और खंसिन, जो कि मिस्टर में चलती है यह भी ठीक है खंसिन, मिस्टर में प्रवाइद होने वाली गर्म हवा है इस तरह इसका सही उत्तर होगा उप्शन C इसका सही उत्तर होगा उप्शन A अर्थात शुष्क प्रदेश पिर्थवी के अधिक्तम छेतर पर शुष्क प्रदेश फैला हुआ है नेक्स्ट कुश्चन है रेशम उत्पादन में भारत विश में कौन सा इस्थान रखता है इसमें सही उत्तर है उप्शन A अर्थात दित्यास्थान भारत का रेशम उत्पादन में दित्यास्थान है यह आक्रे FAO द्वारा जारी किये गए है और विश में रेशम उत्पादन में प्रथम इस्थान जो की चीन का है नेक्स्ट है निमलिके देशों में कौन विश में लो ऐस्क का वरहत्तम उत्पादक है अगर हम लो ऐस्क उत्पादन की बात करें तो सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया का इस्थान आता है उस्ट्रेलिया के बाद ब्राजिल, ब्राजिल के बाद चाइना और चौते नमबर पे हमारे प्यारे भारत का इस्थान आता है यदि पूछे जाए तो लो ऐस्क उत्पादन में भारत का इस्थान जो की चौता होगा इसका सही उत्तर होगा यूरलींच को अउस्ट्रेलिया में और यदि हम। यूरॉनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश में कुझा किस्थान आता है। करजकिस्थान जो की यूरोनियम का सबसे बड़ा उपादक देश है और आपको बताना है कि यह कौन से छितर से सम्मंद है इसका सही उत्तर होगा option B अथात कालाहारी बुष्मेन जनजाती के सम्मंद कालाहारी मरुस्थल से है नेक्स्ट है बलि आरिक द्वीब समू कहां इस्तित है इसका सही उत्तर होगा option D बुमद्य सागर बलि आरिक द्वीब समू जो की बुमद्य सागर इस्पेन के तट के पास इस्तित है नेक्स्ट है निमलिकित में से भारत के संदर में क्या सही नहीं है आपको बताना है कि इन चार कथनों में से कौनजा कथन भारत के संदर में गलत है भारत पूर्ता उत्तरी गुलार्द में अवस्तित है यह एकदम ठीक है क्योंकि भारत की अवस्तिती पूर्ता उत्तरी गुलार्द में है जो कि एकटम ठीक है और भारत का उत्तर दक्षिर विस्तारपूर पश्चिम विस्तार से अधिक है यह भी एकटम कत्र ठीक है इस तरह इसका सई उत्तर आपशन भी होगा नेक्स्ट है पश्चिम मंगाल की सीमा किन-किन राज्यों से लगती है आपको बताना हैं कि पश्चिम बंगाल से सीमा साजित करने वाले देश कौन कौन से है पश्चिम बंगाल से सीमा साजित करने वाले देशों की संक्या पांच है इनमें सबसे पहले निपाल पश्चिम मंगल से सीमा साज़ी करने वाले भारती राजियों की संक्या पांच है इसमें सबसे पहले असम, दूसरा सिक्किम, तीसरा जहरकन, चौथा बिहार और पांचमा उड़ीसा है इसके लावा यदि हम बात करें तो पश्चिम मंगल तीन देशों के साथ भी अपनी सीमा साज़ा करता है इसमें सबसे पहले आएगा नेपल, दूसरा आएगा भूटान और तीसरा आएगा बांगला देश इस तरह इसका सही उत्तर होगा option C पश्चे मंगल असम सिक्किम बिहार उड़ीसा और जहरपन के साथ अपनी सीमा साज़ा करता है इसमें आपको बताना है कि ऐसे कौन से देश हैं जिनकी बांडरी दो देशों से लगती है इसका सही उत्तर होगा option B अर्थाथ लद्दाख और option B उत्तरकर्ण की सीमा दो देशों से लगती है इसमें चीन और नेपाल है और मिज़ुरूम मिज़ूरूम की सीमा भी दो देशों से लगती है जिसमें पांगला देश और मियमार है इसतरा इसका सही उत्तर होगा option B अगर हम बाकी देशों की बात करें तो लद्धाग जो की तीन देशों से अपनी सीमा साजा करता है लद्धाग सबसे पहले पाकिस्तान, दूसरा अफगरनिस्तान और तीसरा चीन के साथ अपनी सीमा साजा करता है इसलिए ये option गलत होगा सिक्किम जो की तीन देशों से अपनी सीमा साजा करता है पहला नेपाल, दूसरा चीन और तीसरा भुटान असम की बात करें तो असम दो देशों से अपनी सीमा साजा करता है बांगलादेश वा भुटान और सिक्किम जो की तीन देशों से करता है यह आपको बताई चुके है, इसलिए इसका सही उत्तर होगा option B next step, निमलिकित कतनों में से कौन सा एक सही नहीं है आपको बताना है कि इन में कौन सा कतन गलत है पच्चेमी घाट का उत्तरी छेत्र आपेक्षाकरत अधिक उचाई पर है पच्चेमी घाट में अनाई मुडी सबसे उची चोटी है, यह एकदम ठीक है तापती नदी सत्पुणा के दक्षण में है, यह भी एकदम ठीक है नरमदा नदी तदा तापती नदी घाटियां, पुरानी इरफ्ट घाटियां मानी जाती है, यह भी एकदम ठीक है लेकिन पच्चिमी घाट उत्तरी छेत्र पच्चिमी घाट का उत्तरी छेत्र अपेक्षकरत अधिक उचाई पर नहीं है बलकि पच्चिमी घाट का दक्षिनी छेत्र अधिक उचाई पर है और दक्षिनी छेत्र में ही अनाय मुडी जो की पश्चिमी घाट की सबसे उची चोटी है वह भी पाई जाती है इस तरह हम कहा सकते हैं कि पश्चिमी घाट का जो उचा छेत्र है वह उतरी छेत्र नहोंकर दक्षिनी छेत्र है नेक्स्ट है भारत का सर्वोच परवत शिखर कौन सा है एक कंचन जंगा, बी नंदा देवी, सी निलगरी, डी गौर्डविन आस्टिन इसका सही उत्तर होगा option D, अथाक गौर्डविन आस्टिन जिसे हम केटू के नाम से भी जानते हैं भारत का सर्वोच परवत शिखर माउंट गौर्डविन आस्टिन या केटू है या कारकोरम शिरेणी लगदाग पर अवस्तित है और समुदर तल से इसकी उचाई 8,611 मीटर है इस छेतर पर पाकिस्तान ने अभैत कपचा किये हुआ है यदि हम भारत की दूसरी सबसे उची चोटी की बात करें तो कंचन जंगा जो की भारत की दूसरी सबसे उची चोटी है इसकी हाइट 8,598 किलो मीटर है और नंदा देवी जो की उतराखंड में अवस्तित है यह भारत की तीसरी सबसे उची चोटी है जिसकी हाइट 7,816 किलोमेटर है या गड़वाल हिमाल्य का भाग है और यदि हम नीलगीरी की बात करें तो नीलगीरी पश्ची में हमें पूर्मी घाट का बिलन इस्थन है नीलगीरी परवत तमिलनाडू केरल एवं करनाटक राच्यों में विस्तरेत है और इसका सरवोच शिकर दोदा बेटा है इस तरह इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी अर्थाथ गॉर्डविन आस्टन नेक्स्ट है नेमलिकेत केंदरशासित प्रदेशों को छेतरफल के बढ़ते करम में व्यवस्तित केजिए यहाँ पर आपको Union Territories दे रखी है आपको बताना है कि सबसे छोटी Union Territory कुन सी है और उसके बाद ऐसे ही करम से बताना है कि उसका बढ़ता करम क्या होगा इसमें जो आपके ऑप्शन दे रखे हैं वह है इसका सबसे बड़ी Union Territory जो कि लताख है इस ओप्शन के हिसाब से यदि हम आठ Union Territories की बाद करें तो सबसे बड़ी Union Territory जो कि लताख होगी लताख के बाद जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर के बाद अंडमान निकोवार, अंडमान निकोवार के बाद दिल्ली दिल्ली के बाद दादर और नागर हवेली द्रसा तमन एंदी उसके बाद पुदुचेरी, उसके बाद चंडिगर और सबसे चोड़ी Union Territories जो की हमारी लक्षदीब है जिसका चेतरफल केवल 32 किलोमेटर स्कॉयर है अब यदि हम मोटा मोटा इसमें से याद रखना चाहें तो हम सबसे बड़ी Union Territory जो की लताख है और सबसे चोड़ी Union Territory जो की लक्षदीब है इस तरह इसका सही उतरों का उप्षण डी नेक्ष्ट है निमली के कतनों में से कौन सा कतन सही नहीं है आपको बताना है कि इन में से कौन सा चारों में से गलत है भारत के सम्मेदान में अनुसूचित जनजाती की कोई परिवाशा नहीं है कुल जनजाती आदे से अधिक भाग उतरपूर्वी भारत में यह कतन गलत है क्योंकि कुल जनजाती का आदे से अधिक भाग उतरपूर्वी भारत में नहीं है उतरपूर्वी भारत में 11-12% की बीच में केबल जंजातियां पाई जाती है इसके लावा C जारवा जंजाती अंडमान एम निकुवार दीब की प्रमुक जंजाती है यह भी ठीक है और तोड़ा के लाने वाले लोग नेलगीरी छेतर में पाई जाते हैं यह भी ठीक है और भारत के सम्मेदान में अनुसूचित जाती की कोई परिवाशा भी नहीं दी गई है नेक्स्ट है अर्थात गोमती नदी गोमती नदी का उदगम छेतर गोमत ताल से है जो की फुलहर जील से प्रभाइद होती है यह जिला पिलीवीद उतर प्रदेश में अवास्तित है यह गंगा नदी की एक मातर सायक नदी है जिसका उदगम छेतर मैदान से होता है इसके nellaवा ज़़े हम राम गंगा की बात करें तो राम गंगा उत्तर प्रिदेश के बिज्णोड जिले में इस्थित कालागण के मैदानों में प्रिवेश करती है तता कन्नौच में गंगा नदी से जाकर मिल जाती है सोन नदी मद्य प्रदेश के अमरकंटक पहाल से मिलकर पटना के पश्चिम में गंगा से मिल जाती है और बेदवा नदी मद्य प्रदेश के विंधिन श्रंखला परवत से निकलकर उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले में यमुना नदी से मिलती है या गंगा की सायक न होकर यमुना की सायक न दी है इस तरह option भी इसका सही उत्तर होगा next है निमलिकित में से कौन सा सही सुमेलित है लोनार जील जो की राजिस्थान में अवस्तित है यह गलत है क्योंकि लोनार जील राजिस्थान में बिलकि महाराश में अवस्तित है नकी जील जोकी गुजरात में अवस्तित है नकी जील गुजरात में बिलकि राजिस्थान में अवस्तित है सूरजकुन जील उत्राखंड में अवस्तित है और हमीर सल जील जोकी गुजरात में अवस्थित है यह एक्टम ठीक है इस तरह इसका सही उत्तर होगा option D next है भारत के किस भाग में शीतकाल में वर्षा होती है और शीतकालिन वर्षा का कारण जोकी पष्चेमी विक्षोप माना जाता है पष्चेमी विक्षोप से होने वाले वर्षा पंजाब में ग्यों की खेती करने वाले किसानों के लिए अक्तियादिक लाप्तायक भी होती है नेक्स्ट है आपको सुची एक और सुची दो दे रखे हैं सुची एक में जलाश है और सुची दो उसे सम्बंदित राज्य दे रखे हैं आपको बताना है इसमें कौन सा सही सुमिलित है बद्रा जो की करनाटक से संबंदित है भावानी सागर जो की तमिल नाडू से संबंदित है और गांधी सागर जो की मत्य प्रतेश से संबंदित है और राना प्रताब सागर जो की राजिस्थान से संबंदित है इस तरह इसका सही उत्तर होगा option D अर्थात 1,4,2,3 नेक्स्ट कुशन है किस राज्य द्वारा भारत में सरवादिक रवड का उत्पादन किया जाता है ए कर्माटक, बी आंदरब्रदेश, सी केरल और दी तमिलनाडू इसका सही उत्तर होगा ओप्शन सी अर्थात केरल केरल जोकी भारत में सरवादिक रवड उत्पादन किया जाता है और केरल के बाद यादि दूसरे नमबर पे बात करें तो केरल के बाद दूसरे नमबर पे तमिलनाडू का स्थान होता है जोकी रवड उत्पादन दूसरे नमबर पे सबस्यादिक करता है नेक्स्ट कुशन है भारत में मसालों का सरवाधिक उत्पादन करने वाला राजे कौन सा है A. गुजरात B. केरल C. आंधर प्रदेश और D. मद्य प्रदेश इसका सही उत्तर होगा निमलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? A. सुनहरी क्रांती जो की उध्यान क्रिशी से सम्बंदित है B. लाल क्रांती जो की प्यार उत्पादन से सम्बंदित है C. गुलावी क्रांती जो की टमाटर उत्पादन से सम्बंदित है और D काली क्रांती जोकी काली मिल्च उत्पादन से संबंदित है इसमें सबसे पहले सुनरी क्रांती जोकी उध्यान क्रिशी से संबंदित है एक दम सही सुमेलित है इसके लावा बाकी तीन कतन जोकी गलत सुमेलित है लाल क्रांती लाल क्रांती जो की प्याज उत्पादन से संबंदित ना होकर मास और टमाटर उत्पादन से संबंदित है गुलावी क्रांती टमाटर उत्पादन से संबंदित ना होकर प्याज और जिंगा उत्पादन से संबंदित है इसके लावा काले करांती की यदि बात करें तो काले करांती काले मिर्च उत्पादन से संबंदित ना होकर पेट्रोलियम उत्पादन से संबंदित है इसके लावा यादि हम अन्य करांतियों की बात करें तो गोल करांती जो की आलो उत्पादन से सम्मंदित है और दूसरी भूरी करांती जो की हमारी ओरवरक उत्पादन से सम्मंदित है इस तरह इसका सही उत्तर होगा option A, सुनारी ग्रांती जो कि उध्यान करशी से सम्मंदित है नेक्स्ट है, भारत में अग्रणी कोईला उत्पातक राज्य है आपको बताना है कि इन राज्यों में से कौन कौन से राज्य कोईला उत्पातक राज्य है इसका सही उत्तर होगा option A अर्थात 36 गड़ और उड़ीशा 36 गड़ और उड़ीशा जो कि भारत के अग्रणी कोईला उत्पातक राज्ये हैं इसके लावा यदि हम बात करें तो मद्यप्रदेश, जहरकन और तेला घ्राना में भी कोईला पहे जाता है नेक्स्ट है निमलिकत राज्यों को उनके समुद्री सीमा के घटते हुए क्रम में विवस्थित कीजिए आपको बताना है कि ऐसे कौन से राज्ये हैं जिनके पास समुद्री सीमा सरवादिक है और ऐसे कौन से राज्ये हैं जिनके पर समुद्री सीमा नियूंतम है इनको आपको करम में विवस्थिक दोना है इसका सही उत्तर होगा option A आंदर प्रिदेश, तमिल नाडू, ओरिसा और पश्चिम मंगाल यदि हम बात करें आंदर प्रिदेश, आंदर प्रिदेश के बाद तमिल नाडू, तमिल नाडू के बाद महाराष्ट, महाराष्ट के बाद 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 के इसका सही उत्तर होगा option B, bitumens, bitumens कोईला जो कि भारत में नपे पृतिशत कोईला लगवा bitumens प्रकार का ही कोला पाये जाता है और बोनवाना छेत्र जो कि bitumens कोईला के भंडारां से ही सम्मंदित है, भारत में सरवादिक तीन उत्पादित करने वाला राजे कौन सा है? इसका सही उत्तर होगा option B, अर्थात 36 गड़, भारत में टीन का उत्पादन करने वाला एकमात राजे 36 गड़ है, तता टीन का उत्पादन करने वाले सभी कमपनियां 36 गड़ में ही अवस्तित हैं, इस तरह option B, इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट है, एक तरफ आपको कोईला छेतर दे रखे हैं, और दूसरी तरह उनसे संबंदित राजे एवम छेतर दे रखे हैं, आपको बताना है कि कौन सा सही सुमिलित है सिंगरोली, सिंगरोली जोकी सो नदी घाटी में विस्तरत कोईला छेतर हैं, इसलिए सिंगरोली का संबंद सो नदी घाटी से होगा जरिया, कोईला छितर जो की जारगंट के दनवाद जिले में अवस्तित है और सिंगरेनी, सिंगरेनी जो की गुदावरी घाटी में इस्तित है और कोरवा जो की 36 घड़ में अवस्तित है इस तरह इसका सई उत्तर होगा option C 4, 3, 1, 2 भारत में पाई जाने वाली मिट्टी का सरवादिक भाग है भारत में पाई जाने वाली सरवादिक प्रकार के मिट्टी कौन सी है वह है कछारी मिर्दा कछारी मिर्दा जिसे हम जलूड मिर्दा भी कहते हैं यह लगबग 40 पृतिशत भाग पर भारत में पाई जाती है इसका निर्मान हिमाले तथा प्रायदीप से प्राप मलवा तथा अपसारी सागर द्वारा छोड़े गए गात द्वारा हुआ है यह मिट्टी पंजाब से असम तक के विशाल मदानी भागों के साथ-साथ नर्मदा, ताप्ती, महानदी, गुदाबरी, कृष्णा और कावेरी गाडियों में भी फैली हुई है इस तरह ऑप्शन भी इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट है दित्य हरित करांती के संबंद में निमलिखित पर विचार कीजिए और पताईए कि इनमें कौन सा सही सुमेलिथ है दित्य हरित करांती, इसका लक्षे पिर्तम हरित करांती में परियक्त हो चुकी फसलों को छोड़कर अन्य फसलों के उत्पादन में विरदी करना था यह गतन गलत है, क्योंकि इसमें सभी फसलों को साथ में लेकर उत्पादन को बढ़ाने पर विशिश बिल दिया गया था देद्य हरित करांती में पशु पालन, समाजी गवान की तता मतच से पालन को भी शामिल किया गया था यह एकनम ठीक है, इसका लक्षे हरित करांती से अब तक लावान बित ना हो सकने वाले छेत्रों में बीच, पानी, उर्वरक, एवन तकनीकी का विस्तार करना था, यह भी एकनम ठीक है इस तरह ओप्शन दो और तीन, इसके सही सुमिले थे हैं, इस तरह ओप्शन सी, इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट है, कथन कारान, भारत में, कथन ए, भारत में पस्चिमी तट की तुलना में पूर्वी तट में धन का उत्पादन अधिक होता है जिसका कारान है, भारत की पूर्वी तट पर पस्चिमी तट की तुलना में अधिक भर्षा होती है इसका कथन एकदम ठीक है लेकिन कारण गलत है क्योंकि पूर्वी तर्ट की अपिक्षा अधिक वर्चा पश्चमी तर्ट पर होती है इसलिए option C इसका सही उत्तर होगा next है भारतिय शाकपाजी अनुसंदान संस्थान इस्तित है इसका सही उत्तर होगा option D अर्थात उत्तर परदेश भारतिय शाकपाजी अनुसंदान संस्थान जोकी बनारस में अवस्तित है यह 1999 में इस्थापित किया गया था next है निमलेखित में से कौन सा सही सुमिलित है एक तरफ आपको शिप्याड दे रखे हैं और दूसरी तरफ उनसे सम्मंदित राचे garden रूच शिप्याड जोकी कोलकाता में अवस्तित है यह गलत है क्योंकि यह कोलकाता नहीं बलकि पश्चिब मंगाल में अवस्तित है हिंदूस्तान शिप्याड हिंदूस्तान शिप्याड मुंबई में अवस्तित न होकर आंदर परदेश में अवस्तित है कोचिन शिप्याड कोचिन शिप्याड जोकी केरल में अवस्तित है और मजगाव शिप्यार्ड, मजगाव शिप्यार्ड, जो की महाराश्ट में अवस्थित है इस तरह option A इसका सही उत्तर होगा क्योंकि west mangal को खॉल कता जो की garden ridge शिप्यार्ड अवस्थित है next है सूची A को सूची 2 से सुमेलित कीजिए इसमें सूची A, सूची A में वरक्ष दे रखे हैं और सूची 2 में वह किस छेतर में पाए जाते हैं उनका छेतर दे रखा है आपको पता ना है कि कौन से सही सुमेलित है सागोन वरक्ष जो की अधिकांच विस्तार मद्दे भारत में पाए जाता है और देवदार जो की हिमाले के पस्चिमी हिमाले में पाए जाता है मतला हिमाले के उच्छे छेतरों में पाए जाता है और सुन्दरी जो की सुन्दरवन में पाये जाता है और सिन्कोवा जो की हिमल्ले की तरही में पाये जाता है इस तरह इसका सही उत्तर होगा option A, 2, 4, 3 और 1 next question है किस व्रक्ष को मरुस्थल का राज़ा कहा जाता है इसका सही उत्तर होगा option A, खेजरी जिसे मरुस्थल का राज़ा भी कहा जाता है इसके अलावा ब्यूटिया मोनस्परमा की बात करें तो ब्यूटिया मोनस्परमा जिसका हिंदी नम पलास है और इसे जंगल की आग के लूप में भी जाना जाता है और यह उत्तर प्रिदेश का राज़ किये पुष्प भी है लेकिन खेजरी जिसे मरुस्थल का राज़ा कहा जाता है इसलिए एक अथन हमारा ठीक है next question है कौन सा जलपरपात करनाटक में अवस्थित नहीं है इनमें से कौन सा जलपरपात ऐसा है जिसकी अवस्थिती करनाटक में नहीं है इसमें डूडूमा जलपरपात जोकी ओरीसा में अवस्थित है और यह ओरीसा में मचकुंड नदी के मुहने पर इस्थित है इसके लावा जोग जलपरपात जोग जलपरपात जोकी शरापती नदी करनाटक में अवस्तित है शिफ समुंदरम जोकी कावेरी नदी करनाटक में अवस्तित है और गोकाक जोकी गायड प्रवा नदी करनाटक में अवस्तित है इस तरह option 6 का सही उत्तर होगा Next question है कतन काराण कथन भारत मुलता एक मांसुनी देश है कारण भारत ओष्ण कटी बंदिया अक्षान जो की बीश इस्थित है इसका कारण जो की गलत है और यह option आप याप उपर भी पढ़के आ चुके हैं कि भारत पूर्टा उष्ण कटी बंदिया अक्षान जो की बीच अवस्थित नहीं है लेकिन कतन एक भारत मुलता एक मांसुनी देश है इस तरह इसका option B A सही है प्रण दू आर गलत है ठीक होगा नेक्स्ट है निमलिकत में से कौन सा युग में सही सुमिलित नहीं है आपको बताना है कि इन में से कौन सा गलत है एक तरफ आपके तेल शोधन कारखाना और दूसरी तरफ उनसे संबंदित राज्य दे रगे हैं इसमें पहला है नुमानी नुमालीगड जो की असम में अवस्थित है ठीक है बरोनी बरोनी जो की बिहार में अवस्थित है नाकपटनम नाकपटनम का संबंद तमिलनाडू से है और नुनामाटी गुजरात में अवस्तित ना होकर असम में अवस्तित है इस थरह option D इसका सही उत्तर होगा next है पर्मानु उल्जा उत्पादन हेदु किस इस्थान पर भारी जल सैंत्र इस्थापित नहीं है इसका सही उत्तर होगा option B अर्थात केगा केगा पर्मानु उल्जा उत्पादन के लिए भारी जल सैंत्र इस्थापित नहीं है इसके अलावा तालचेर जोकी उरिसा में अवस्तित है हजीरा का सम्मंद गुजरात से है और कोटावा थाल जोकी राजिस्तान से सम्मंदित है और थाल जोकी महराष्ट्रे सम्मंदित है इस तरह option B कहएगा इसका सही उत्तर होगा इसका सही उत्तर होगा option D अर्थात नई दिल्ली नई दिल्ली में इंडियन इंस्टिट उफ एकलोजी एंड इन्वार्मेंट अवस्तित है जिसकी स्थापना 1980 में की गई थी नेक्स्ट कोशन है निमलिकित में से कौन असुमेलित युग्म का चैन कीजिए इसमें आपको बताना है कि कौन सा युग्म असुमेलित है इसमें पहला है विश्व ओजोन दिवस जोकी 16 सितंबर को मनाया जाता है एकदम ठीक है विश्व पृत्वी दिवस जोकी 22 अपरेल को मनाया जाता है यह भी ठीक है और विश्व वाने की दिवस जोकी 22 माल्च नहीं एक किस माल्च को मनाया जाता है इस तरह option C इसका गलत उत्तर होगा इसके लावा विश्व जन्च के दिवस जोकी 11 जोलाई को मनाया जाता है नेक्स्ट है निमलिकेत में से कौन सा एक अजयाविक घटक नहीं है प्रकाश, B मर्दा, C कर्वो हाइडरेट और D उत्पादक इसका सही उत्तर होगा option D अर्थात उत्पादक उत्पादक जोकी एक अजयाविक घटक नहोंकर जयाविक घटक है अजयाविक घटकों में वायू तावमान, वायू दाव, आदरता, उच्चावज, इस्तला करती इत्यारियों को समलित किया जाता है यह सबी निर्जीव घटक हैं, जो की जैविक घटकों को नियंत्रित करते हैं, प्रकाश मिर्दावा कार्वोहेडरेट अजैविक घटक हैं, और जैविक घटकों में उत्पादक उपभोगतावा अप घटकों को शामिल किया जाता है, यह सबी घटक फूर्जर एवं भूर् परियोजना और दूसरी तरफ उनके प्रारम बर्ष दे रखें आपको बताना है कि कौन से सुमिलित है हाधी परियोजना जो कि 1992 में स्चार्ट की गई थी इसके अलावा लाल पांडा परियोजना की शिरुबात 1996 में की गई थी बाग परियोजना जो कि 1973 से संब्दित है और हं नेस्ट है एक जलियजीभ की चिहत का च्छसंप करने के लिए किसकी गड़रना की जाती है एक जलिय जीभ की चिहत का जैंक करने के लिए हमें घुलीवी ऑक्सीजन जिसे बाइलिगल oxygen demand b कहते हैं के द्वारा गड़ना की जाती है इस तरह option a इसका सही उत्तर होगा next है पारिस्त की तंत्र में विवन पोश्चन इस तरह में ओल्जा का इस्थांत्रन का नियम कहलाता है ओल्जा के इस्थांत्रन का 10 पिर्तिश्यत का नियम पारिस्त की तंत्र में उल्जा इस्थांत्रन का नियम कहलाता है इसमें उल्जा इस्थांत्रन में क्योंकि पारिस्त की तंत्र में हवीश्य उल्जा का इस्थांत्रन एक पोश्चन इस तरह से दूसरे पोश्चन इस तरह में होता है उल्जा का यह इस्तरांतरन स्टैब एक देशी होता है और पृतियक पोशन इस तर में उल्जा के इस्तरांतरन के दोरान उसमें कमी होती है इसे ही उल्जा इस्तरांतरन का 10 पृतिशत का नियम खा जाता है क्योंकि यह कमें लिंड मेन के 10 प्रिदिशन नियम के नसार होती है नेक्स्ट है मॉन्टेरियल सम्मिलन 1987 में कौन सा बड़ा फैसला लिया गया था इसका सही उत्तर है option A विक्सित देशों पर वर्ष 2000 तक पूरी तरह से CFC उत्पादन पर प्रतिवन लगाएंगे यह फैसला 1987 में मॉन्टेरियल सम्मिलन के दुरान लिया गया था मॉन्टेरियल प्रोटोकॉल एक अंतराश्ट्रिय संदी है जो ओजुन परत संदक्षान के लिए मुखे रूप से उत्तर दाई है मॉन्टेरियल प्रोटोकॉल के अंतरकत उन रसाइनिक पलहारतों के उत्तर जंग को कम करना होता है जो ओजुन परत को शीरिन करने के लिए जिम में दाहरा है नेक्स्ट है विश्व वनेजीव कोश अर्थात वर्ल्ड वाइड फंड का प्रतिक चिन क्या है इसका सही उत्तर हुआ ऑप्शन B सफेद पांडा जो की WWF का प्रतिक चिन है और WWF की स्थापना 29 अप्रेल 1961 में की गई थी और जिसका मुख्याल है स्विज्डरल लेंड में है नेक्स्ट है कुछ बर्ष पहले तक गिद भारती दियातों में आमतर पर दिखाई दे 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 किन्तु आजकल कभी कभार ही नजरा आते हैं इस इस्तिती के लिए उत्तर दाई है इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन B अर्थात गो पशू मालिको द्वारा रुगुनों पशू के उपचार हेतियों प्रियुक्त की गई एक औश्ति जिसका नाम डाइकलो फिनॉल है यह दवा पशू को दी जाती है और जो की गिद के लिए हनिकारक है गिदो द्वारा पशू के मास का सेवर करने से डाइकलोफोईन दवा उनके शरीद में प्रिवेश कर जाती है जो की गिदो की किड़नी के लिए अत्यंत हनिकारक होती है जिसके परिणाम सरूप कुछ बर्शों में गिदो की संक्या में कमी आई है नेक्स्ट है निमलिकित में से कौन से प्रात्मिक प्रिदूशक का सही बिकल्प है प्रिदूशक हमारे दो परकार के होते हैं एक प्रात्मिक प्रिदूशक और एक दित्यक प्रिदूशक प्रात्मिक प्रदूशक वे प्रदूशक जो प्राकिर्तिक या मानवी क्रिया के लापों द्वारा सीधे निश्कासित होते हैं इसमें Sulfur Dioxide, Nitrogen, Oxide, Carbon, Dioxide, Carbon, Mono Oxide और Plastic और DDT आदिशामिल होते हैं यदि हम दित्यक प्रदूशक की बात करें तो दित्यक प्रदूशक जैसे कि Sulfur Dioxide, H2SO4, H2SO4, H2SO3, Ammonia, Ozone, Smoke आदिए हैं अब यदि इसमें option दे रखा है प्रात्मिक प्रदूशक, प्रात्मिक प्रदूशक जो की राकृति के मानवी क्रिया के लापों द्वारा उत्सलजित होते हैं तो इसका सही उत्तर होगा Plastic और Carbon Mono Oxide इस तरह option A इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट है निमलिकित में से कौन सा प्रामिड सदैफ सीधा होता है इसका सही उत्तर होगा option C अर्थात उल्जा प्रामिड उल्जा प्रामिड जो की सदैफ सीधा होता है यदि हम प्रामिडों की बात करें तो सबसे पहले हम संख्या प्रामिड की बात करेंगे संख्या प्रामिट गहास के मैदान में वा तलाब में सीधा होता है जबकि वन में उल्टा होता है इसके लावा बायो मास प्रामिट इस्थलिय पारिस्तित की तंदर में सीधा जबकि जलिय पारिस्तित की तंदर में उल्टा होता है यदि हम उल्जा प्रामिट की बात करेंगे तो उल्जा प्रामिट इस्थलिया वजलिया पारेततर में हमेशा सीधा ही होता है इस थरह option C इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट है राष्टिय परियावरान अवियांदरी की शूत सहंस्तान जिसे हम शल्ट में नीरी के रूप में भी जनते हैं यह अवस्थित है इसका सही उत्तर होगा option C अर्थाद नागपूर नागपूर में नीरी इंस्टिट्यूट अवस्थित है इसकी स्थापना 1958 में की गई थी next question है the future we want नामक शील्षक से जारी गोशन पतर का संबंध है अब हम इसमें कुछ maths की question देखेंगे इसमें maths की question लगबग 10 से 12 होंगे जिने हम ऐसे ही solve करने का प्रियास करेंगे पहला question है निमलेकित में से कौन सबसे बड़ा है आपको बताना है इन चारों कत्रों में से सबसे बड़ा कौन सा है यह संख्या हमारी है 4 सही 1 बटा 3, 6 सही 1 बटा 4, 5 सही 15 सही 1 बटा 6 और 245 सही 1 बटा 12 आपको बताना है कि इन में से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है अब हमें इसमें देखना है कि सबसे बड़ा इधर 3, 4, 6 और 12 में से सबसे बड़ा 12 है अब हम इन सब को 12 बढ़ाने का प्रियास करेंगे 245 साही एक बेटा 12 होगी इस तरह option डिए इसका सही उत्तर होगा जदी हम इसे शॉल्ट में लिखकर दिखाएं तो इसे हम 245 को वर्ग में लिखेंगे और ऐसे ही 15 की बात करेंगे तो 15 को हम 6 के वर्ग में लिखेंगे लेकिन हमें 6 12 बनाने के लिए हमें इसमें 2 से गुणा करने पड़ेगी इसलिए 12 into 225 होगा यह इससे छोटा है इसलिए option डिए इसका सही उत्तर होगा next है एक भिन दे रखिए आपको बताना है कि इसका सही उत्तर क्या होगा इसमें हम इसे सरल्दम रूप में यदि solve करें तो हम इसे 1 प्लस 11 प्लस 111 प्लस 111 प्लस 112 प्लस 112 प्लस 112 प्लस 112 प्लस 112 के रूप में लिखेंगे और यदि हम यहां से 2 का L से हम ले लेंगे तो यहां सब जगा 2 प्लस 2 प्लस 2 प्लस 2 एट हो जाएगा sorry 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 फोर हो जाएगा और यदि हम इसे काटेंगे तो हमारे पास यह सब calculation क्रॉस होने के बाद हमारे पास केविल दो बचेगा और यदि हम इन सब को जोड़ेंगे तो हमारे पास 12, 36 अंसर आएगा इस तरह हमारा option A बिल्कुल ठीक हो जाएगा next है x1, x2 तथा x3 का औसक 14 है x1 प्लस x2 प्लस x3 का औसत 14 है तो हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं x1 प्लस x2 प्लस x3 is equal to 42 क्योंकि 14 की हम 3 से गोड़ा करा देंगे 14 यहां balance होता है और यह हमारी question 1 हो जाएगी इसके आगे हम पढ़ेंगे x1 और x2 के योग का 2 गुना 30 है अब हम लिखेंगे x1 प्लस x2 के योग का 2 गुना 30 है अब हम इस दो को यदि हम नीचे भेज देंगे तो यह कट जाएगा और यहां बचेगा 15 इस तरह हमाँ पास दूसरी equation बनेगी x1 प्लस x2 is equal to 15 अब हमाँ पास दो equation बन जाएगी x1 प्लस x2 प्लस x3 is equal to 42 और x1 प्लस x2 is equal to 15 अब हम इसमें से x1 और x2 की value को यहां पर put करेंगे x1 और x2 की value कितनी थी हमारी 15 थी अब हम x3 की यदि हमें value निकालनी है तो x3 की value निकालने के लिए हम 45 में से 15 माइनस कर देंगे x3 की value के लिए हम 42 में से यदि 15 को माइनस करेंगे तो हमारे पास 27 अंसर आ जाएगा जो कि हमारा option a satisfy करता है next है रुपे 425 को 4 पुरुषों 5 महिला तथा 6 बच्चों में 9 अनुपात 8 अनुपात 4 के अनुपात में बढ़ा जाता है तो एक पुरुष का हिस्सा कितने रुपे होगा इसे solve करने के लिए हमें 4 पुरुषों को 9 हिस्सा देना है इसके बाद 5 महिलाओं को 8 हिस्सा देना है और इसके बाद 6 बच्चों को 4 हिस्सा देना है यदि हम इसे solve करें तो 36 पिलस 44 हो जाएगा और यदि हम इसे solve करेंगे तो यदि solve करने के बाद हमारे पास 100 आ जाएगा अब हमें केवल संपूर धनराशी में 4 पुरुषों का हिस्सा ग्याद करना है अब हमें हमारे पास टोटल था 425 रुपे 425 का पुरुषों का हिस्सा कितना है 9 इंटू 4 और इसका हमें चार पुरुषों का ग्याद करना है अब हम इस question को यदि हम solve करेंगे तो 4 से 4 cross हो जाएगा और इसे हम solve करने के बाद 38.25 रुपीज प्राक करेंगे आप इसे calculate करके देख लीजिए next question है एक railway station पर एक downtrain प्रती दो मिनट तथा एक up train प्रती तीन मिनट पर गुजरती है तो बताइए कि 30 मिनट में कितनी train गुजरेंगी अब हमें 30 मिनट की बात करनी है 30 मिनट में downtrain प्रती दो मिनट में गुजरती है अब downtrain अगर दो मिनट में गुजरती है तो इसे सबसे total 15 downtrain गुजरेंगी और up train की बात करें तो 30 मिनट में total 3 मिनट पर एक downtrain गुजरती है तो इस तरह से यदि हम काटेंगे तो 10 up train गुजरेंगी और हम 15 प्लस 10 को जोड़ देंगे तो हमें पर टोटल 25 आएगा जो कि हमारा D satisfy करता है Next है एक संबाहू में जिसका पृतिय कुण 15,60 का हो उसमें बुजाएं होंगी इसका सई उत्तर होगा option D अर्थात 15 बुजा इसका formula मैं आपको बता देता हूँ आप इसे घर पे solve करने का प्रियास कीजिए यह है इस वाले formula से solve होगा इस equation को यदि आप solve करेंगे तो आपकी value 15 आ जाएगी Next question है यदि perfect को R, G, T, H, G, E, V हो तो इसी परकार brown कैसे लिखा जाएगा इसमें P और R, E और G, R और T इन सभी की बीच में दो का gap है और इसी के साथ हम brown में भी हरी संक्या के साथ दो का gap करेंगे इस तरह दो का gap करने के बाद जो हमें संक्या मिलेगी वो B का अगर हम दो का gap करेंगे तो हमें D, फिर R के बाद T, O का Q, W का Y और N का P मिलेगा इस तरह D, D, Q, Y, P इसका सभी उत्तर होगा जो कि हमारा D satisfy करता है Next question है आपको बताना है कि इस question mark की जगा कौन सी संक्या आईगी B, L आपको बता है कि B की value 2 होती है और L की value 12 होती है 2 और 12 हमारे 14 हो जाते हैं और 14 में यदि हम 2 माइनस कर देंगे तो 12 आएगा इसी परकार D की value 4 होती है और G की value 7 होती है यह हमारा 11 हो जाएगा 11 में से यदि हम 2 माइनस करेंगे तो हमारा 9 आजाएगा 12 यह रहा और 9 यह रहा इसी के साथ यह IV ऐसे हुए और OM MO भी ऐसे हुए यदि हम Q S को अगर solve करने के प्रियास करेंगे तो Q की value हमारी जो की 17 होती है और S की value जो की 19 होती है 17 और 19 जो की हमारा 36 होता है अब 36 में से हम 2 माइनस करेंगे तो हमारी पास 34 value प्राप्त होगी जो की हमारा option भी satisfy करता है next है गीता की और इंगित करते वे रमेश ने कहा मैं उनकी मा के पुत्र का एकलोता पुत्र हूँ गीता का रमेश ते क्या सम्मंद है गीता के मा की पुत्र गीता का भाई हुआ और गीता के भाई का एकलोता पुत्र रमेश है इसलिए गीता रमेश की बुगा होगी option c इसका सही उत्तर होगा next है आपको लुट संख्या गयाद करनी है इसमें बताना है कि सही उत्तर कौन सा होगा 2 प्लस 3 बराबर हमारा 5 होता है और 3 प्लस 5 हमारा 8 होता है और 5 प्लस 8 हमारा 5 प्लस 3 हमारा 8 होता है और 8 प्लस 4 हमारा 12 होता है इसमें हर संक्या जैसे 2 प्लस 1 बरावर 3 आया और 3 प्लस 2 बरावर 5 आया अब 5 प्लस 4 प्लस 3 बरावर 8 आया मतलब की हर संक्या 1,2,3,4,5,6,7,8 ऐसे करके कल्कुलेट होती जाएगी इसलिए हमें 23 संक्या गिननी है तो 23 संक्या 1,2,3,4,5,6 और 23 संक्या के साथ हम 7 अगर जो देंगे तो हमें 30 प्राप्थ होगा जो कि option C satisfy करता है इस तरह हमारे questions जो कि match के थे पूरता solve हो चुके हैं अब हम थोड़े से current affair की questions देखते हैं इसमें सबसे पहला question है US Chamber of Commerce द्वारा जारी अंतराष्टिय बहुदिक संपता सूचकांग सं 2022 में भारत को कौन सा इस्थान प्राप्थ हुआ था इसका साही उत्तर होगा option A इसका साही उत्तर होगा option A दिल्ली दिल्ली की केमिलेट ने इसका साही उत्तर नहीं है क्योंकि इस एप को पंचायती राजमंतरी इंगरी राज सिंग के तौरा लॉंच किया गया था इसके लावा दूसरा कतन जो की ठीक है यह एप e-governance की और एक कदम है जो लोगपाल को पारदलशी और जवाबते ही तरीके से अपने करतबे पलन करने मदद करता है इस तरह option B इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट है हाली में जल सकती अभियान catch the run सं 2022 अभियान के शुभारम किस के द्वारा किया गया था 87 जिसका अंतर होगा option C अर्थात रामनाद कोविन जो की हमारे पूरवराश्टपती रह चुके हैं इसमें current affair के question थोड़े से old होंगे क्योंकि है test series थोड़ी पराणी हो सक नेक्स्ट है भारते प्रतिभूती और बिनिमे वोड सेवी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है यदि आप current affair follow करते हैं तो आपने यह question लगबग हजारों बार पाड़ा होगा इसका सही उत्तर होगा option A मातपुरी पुरी बुच जो की सेवी की पहली महिला अध्यक्ष ब इसका सही उत्तर होगा option D दुनिया की पहली plant waste COVID-19 vaccine कौन सी है? इसका सही उत्तर होगा option B राफिल नडल नडल ने मेक्सिको उपन टेनिस टूर्णमेट में पुरुच दिंगल वर्व का खेताब जीता था? इसका सही उत्तर होगा option B राफिल नडल ने मेक्सिको उपन टेनिस टूर्णमेंट में पुरुच दिंगल वर्व में खेताब जीता था? नेक्स्ट कुशन है भारत में विश्वेंग के किस प्रमुख को वैश्विक रिणदाता संस्थान की एक प्रमुख एजेंसी का उपाद्यक्ष निक्त किया गया है इसका सही उत्तर होगा option B जुनेत कमाल एहमाद जुनेत कमाल एहमाद को विश्वेंग के प्रमुख नेक्स्ट कुशन है डी आइडियों के साथ मिलकर किस इंस्थान ने भारत में पहली बार क्वांटम की डिस्ट्रिब्यूशन लिंक का सफलता पूर्वा परिक्षन किया है इसका सही उत्तर होगा option B आर्थात आयाइटे दिल्ली आयाइटे दिल्ली ने डी आइडियों के सा गलत है क्योंकि इसका उत्गाइटन नरेध मोदी नहीं बलकी राष्टपती रामनाथ कोशबंत Luigi के द्वार किया गया था इसके अलावा चात्रों को दैने को प Att siellä तो कि विघ्यानिक ज्यान की और आकरश्य करने के उद्देशे से विघ्यान सरवत्र पूझते कारेगरम शुरू किया गया था, यह कदम ठीक है और तीसला कदम भी ठीक है कि उसरा करेगरम का उद्देशे विघ्यानिक से थांतों करना था, इस तरह option 2 और 3 जोकी हमारे C में हैं इस तरह option C सही है next है इसका सही उत्तर है option B राष्ट में रामनात कोवन्द ने आरोंके वनम का उध्गाडन किया था next है 35 सूरजकुन अंतराष्टिय शिल्फ मेले का थीम राज्य का थीम राज्य और केंदर शाथत प्रिदेश कौन सा है इसका सही उत्तर होगा option D 35 सूरजकुन अंतराष्टिय शिल्फ मेले का थीम राज्य जम्मू एन कश्मीर है option D next है Center for Science and Environment CSE द्वारा जारी Center for Environment Report 2020 में भारत कौन से स्थान पर रहा है इसका सही उत्तर होगा option C अर्थात 120 में स्थान पर भारत की rank थी next है राश्ट्री मोलियंकन और प्रित्यायन परिशत अर्थात NAAC की कालेकारी समिती के नए अध्यक्ष बने थे इसका सही उत्तर होगा option D अर्थात बोशन पडवर्धन जोकी NAAC समिती के नए अध्यक्ष बने थे next है मैला और बालविकास मंत्री इसमिर्थी इरानी ने कहां पर निम्हांस के सयोग से इत्तरी मनुलक्षा प्रियोजना का शुभारम किया था इसका सही उत्तर होगा option B अर्थात जैपूर option B अर्थात बैंगलूरू बैंगलूरू में मैला और बालविकास मंत्री इसमिर्थी इरानी ने निम्हांस के सयोग से इस्तरी मनुलक्षा परियोजना का शुभारम किया था नेक्स्ट कोशन है अंतराष्टे दूसर अंचार संग आईटियू दक्षण एशिया के लिए अपना एक छेत्री कार्याले और नवाचार केंद्र कहां इस्तापित करेगा नेक्स्ट है भारत और किस देश के बीच दूसर अंधरी अप्यास स्लाइनेक्स का नौगा संस्करान आयोजित किया था इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन C श्री लंका श्री लंका और भारत के बीच लाइनेक्स का नौबर संस्करान की शिरुवाद की गई थी नेक्स्ट है इस्टडी इन इंडिया मीट संदुजर वाइस के संदर में निमलिकित कत्मों पर विचार की जए इसका आयोजन कोलंपो श्री लंका में किया गया था यह कहला था क्योंकि इसका आयोजन कोलंपो श्री लंका नहीं बलकि बांगलादेश में किया गया था दूसरा खतन एकदम ठीक है भारतिय उच्छायोग दौरा आयोजित कार्यकरम का उद्गारण बांगलादेश के शिक्षा मंतरी डॉक्टर दीपु मोनी और बांगलादेश के भारत के उच्छायोग विक्रम दौराई स्वामी ने किया था नेक्स्ट है बगबान बुद की भारत में सबसे बड़ी शेयन मुद्षेयन मुद्रा पृतिमा का निर्मान कहां किया जाएगा इसका निर्मान बिहार के बोध गया में किया जा रहा है नेक्स्ट है केंद्रे गरह मंत्री अमित्षा ने राज्य में 33 प्रितिशत सरकारी नौगरियों में महिलाओं को आरक्षन देने की कुश्णा की है इसका सही उत्तर होगा option A, अर्थाद तरिपुरा, तरिपुरा राजय में केंद्रे गरह मंत्री ने तैसिक प्रितिशत महिलाओं को आरक्षन देने की बात कही है इसका सही उत्तर होगा option B, नेरोवी केन्या, नेरोवी केन्या में प्लास्टिक प्रितुशान से ने पटने के लिए पांच पे सही उत्तर होगा option A, अर्थाद यून एफ फाइव का आयोजन किया गया है इसका सही उत्तर होगा option A, भूमी का स्रेष्ट को नेपाल भूमी का स्रेष्ट को नेशनल वूमेन ओफ करेष्ट प्रितुशान से सम्मानित किया गया है नेक्स्ट है कौन सा राज्य मिशन इंदर धनुश के तहत 95.5% पूर्ण टीका करेंड कवरेज के साथ सूची में सबसे उपर है इसका सही उत्तर होगा option A, उरिसा उरिसा इसमें प्रतम इस्थान पर है नेक्स्ट है भाषा सार्टिफिकेट सेल्फी अभियान किस मंत्राले ने शिरू किया है इसका सही उत्तर होगा option A, शिक्षा मंत्राले ने भाषा सार्टिफिकेट सेल्फी अभियान की शिरुवात की है नेक्स्ट है, हालहे में किस मंतराले दोरा, गिरामिन उन्होजगार प्रिशिक्षन अर्थात Rural Self-Employment Training Institute, जिसे हम रैस्टी के नाम से भी जानते हैं, कि शुरुवाद की गई ती है, गिरामिन विखास मंतराले के दोरा शुरू किया गया था किस संगटन ने पिर्दुशनकारी वस्तू के आयात परविश्व का पहला कारवन डाय ओक्साइड उसर्जन शुल्क लगाने का फैसला लिया है इसका सही उत्तर होगा option A, यूरोपिय संग ने पिर्दुशनकारी वस्तू उपर टेक्स लगाने का फैसला लिया है इसका सही उत्तर होगा option C, अर्थात 1971 से भारत की जन्संक्या वर्यदी दर्मे निरंतर गटने की प्रवर्ति देखी गई है नेक्स्ट है, नीचे दिये गए राजियों में किसका लिंगानुपाद, राष्टे लिंगानुपाद से कम है आपके पास option है A, हिमाचल प्रदेश, B, उत्राखंड, C, मणिपूर और D, अर्वनाचल प्रदेश, इसका सही उत्तर होगा option D, अर्वनाचल प्रदेश, अर्वनाचल प्रदेश का लिंगानुपाद 938 है और राष्ट्रिय लिंगानुपाद जो की 947 है इसलिए हिमाचल प्रदेश का लिंगानुपाद राष्ट्रिय लिंगानुपाद से कम है इसका सही उत्तर होगा option A, मिजोरम में अनुसूचित जाती पाई जाती है इसके अलावा हरुनाचल प्रदेश, नागलेंड और लक्षदीब यहाँ पर अनुसूचित जातीयों की संख्या निवास नहीं करती है और सरवाधिक एमाम नियूंतम अनुसूचित जन्जाती जन्संख्या वाले राज्य उत्तर प्रदेश है और सबसे कम अनुसूचित जन्जाती वाले राज्य है जो की मिजूरा है नेक्स्ट है निमलिकित में से कौन सा खतन सही है इसमें आपको चार खतन दे रखे हैं इसमें आपको बताना है इन चारों में से कौन सा खतन सही है इसमें ऑप्शन सी 2011 की जनवरिना रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षर्था दर आंदर प्रदेश की साक्षर्था दर से अधिक है यह कतन एकदम ठीक है क्योंकि उत्तर प्रदेश की साक्षर्था दर 67.7 प्रतिशत है जबकि आंदर प्रदेश की सक्षरता अदर केवल 67 प्रदेश अधा है इस तरह option C इसका सही उत्तर होगा Next है निमलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या अन्ने तीनों से अधिक है इसका सही उत्तर होगा ओरीसा इसका सही उत्तर होगा option D अर्थत उत्तर प्रदेश की नगरी जनसंख्या के प्रतिशत 24.3 प्रतिशत ना होकर वाइस 25.3 प्रतिशत है इसके लावा उपर की तीनों ही कथन सही है नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश का सरवादिक एवं नियुन्तम साक्षर दर्वाला जिला कौन सा है आपके पास option है एक गोतम बुद्नगर एवं बताईयों बी लगनाव एवं नांपूर सी गोतम बुद्नगर एवं श्रावस्ती डी कानपूर एवं बहराईच इसका सही उत्तर होगा option C गोतम बुद्नगर एवं श्रावस्ती यदि हम भारत के सरवादिक साक्षर दर्वाले जिलो की बात करें और पांचमार रापूर है इस तरह option C इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट है अनुकूलतम जनसंक्या सिधान्द के प्रवर्तक कौन थे इसका सही उत्तर है option C एडविन केनंग जोकी अनुकूलतम जनसंक्या सिधान्द के प्रवर्तक थे अनुकूलतम जनसंक्या से तातपर्य जनसंक्या के उस अकार से होता है जो उपलत संसादन उंजी एवं वर्दमान प्रवधी की इस्तिती में अधिक्तम प्रतिवेक्ति आये प्रधान करता हो इस थरह option C इसका सही उत्तर है नेक्स्ट है निमलिखित में से किस राज्य की जनसंक्या एवं नगरिय जनसंक्या का प्रतिशत अधिक है इसका सही उत्तर है option C गोवा का गोवा का गोवा का राज्य की जनसंक्या में नगरिय जनसंक्या का प्रतिशत सबसे अधिक है इसमें नगरिये जन संख्या लगबा 12.2% के आसपास रहती है नेक्स्ट है निमलिखित के इंद्शासित प्रदेशों में नियुन्तम नगरिये जन संख्या वाला प्रदेश कौन सा है इसका सही उत्तर है option A लक्षदीप लक्षदीप में 64,473 नगरिये जन संख्या है जोकि नियुन्तम नगरिये जन संख्या वाला प्रदेश है नेक्स्ट है निमलिखित कत्नों पर विचार कीजिए और आपको बताना है कि इन में कौन सा कतन सही है नेक्स्ट है नेक्स्ट है निमलिखित घरानों में से कौन सा एक सितार वाधन के लिए विचेश तोर पर जाना जाता है इसका सही उत्तर है option C अर्थात इटावा घराना जो की सितार वादन के लिए विशेश तोर पर जाना जाता है रोजाताप विद्यॅथ परियोशना की स्थापना उत्रपृदेश के शहाजहापूर में की गई है इसलिए option B इसका सह़िय उत्तर है किस राजय सरकार द्वारा किसान कल्यान मिशन की शुरुवात किया गया option A, गुजरात, B, पंजाव, C, राजस्थान, D, उत्र प्रिदेश, इसका सही उत्तर है, option D, उत्र प्रिदेश, उत्र प्रिदेश के द्वारा किसान कल्यान मिशन शुरू किया गया था नेक्स्ट है, निमलिकेत राज्यों में से कौन सा उत्र प्रिदेश के सीमावर्ती राज्यों हैं, आपको पता है कि उत्र प्रिदेश के सीमावर्ती राज्यों में, हिमाचल प्रिदेश, हरियाना, राजस्थान, मद्यप्रिदेश, चतिर्गर, जहारकंड, बिहार, ऐबं, उत्राखंड और इसी के साथ एक के इन्रशातित प्रदेश दिल्ली शामिल हैं इसमें पंजाब उपस्तित नहीं हैं इसलिए पंजाब बले ऑप्षन को जदी हम काड़ दें तो हमारे पसके बले एक ऑप्षन BCD सही बचता है हमारा ऑप्षन B एक इन सही होगा इसका सही उत्तर होगा ऑप्षन C अथाथ ख्याल नरते जो की पुत्र जन्मुत सब पर किया जाता है नेक्स्ट है आपको दो बतन दे रखे हैं आपको बताना है कि इनमें कौन से बतन सही है पहला है उत्र प्रदेश में महिला कल्यान एवं विकास के लिए प्रिशासनिक मशिनरी के रूप में वर्ष 1988 में वाल विकास सेवा एवं पुष्ठार निदिशाले की स्थापना की गई है यह कदन ठीक है दूसरा है उत्र प्रदेश में वर्ष 1989 में महिला एवं वाल विक गस्पेगाग आप की स्थापना की गई गई है यह कतन इंगत जो थीक है इस तरह समस्थितनसें और दू से खंधत म सबैद होगा दक्रकराद करेय אז अवास्तित है इसकी स्थापना 1972 में एक स्वैथ सुसाइटी के रूप में की गई थी नेक्स्ट है निमलिकित स्थानों में से कहां पशुचिकित साफ पॉली किलीनिक इस्थापित किये गए हैं पहला गोरखपुर दूसरा मुझफवर नगल तीसरा वारानसी और चोथा स्थापई इसका सही उत्तर हुआ ऑप्शन डी अर्थात चारहोगी जगा पशुचिकित साफ पॉली किलीनिक इस्थापित किये गए हैं नेक्स्ट है निमले कित कत्मा पर विचार कीजिए उत्तर प्रदेश को 20 किर्शी जलवायू छेत्रों में बरगी किरत किया गया है यह भी गलत है क्योंकि उत्तर प्रदेश में कुल पारिस्तित की छेत्रों की संख्या 20 है इस थरा इसके दोनों ही कत्म गलत हैं ऑप्शन डी हमारा सही होगा नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में प्रभावी स्वास्ते सेवाओं की संदर्व में दिये गए कत्मा पर विचार कीजिए मिशन इंदर धनुष के अंतरगत तीन लाख बच्चों को ठीक गरण का लक्षे रखा गया था जिसमें संदोजार 20 तक पूर्ण करना था यह option गलत है क्योंकि मिशन इंदर धनुष के तहत बच्चों वो साथ रोगों हे तू साथ प्रकार का ठीका लगता है जिसमें डिपती थीरिया, काली खांसी, हेप्टेटाइटेस, भी, टिटनेस, पूलियो, यक्षमा और खस्रा मुख्ये हैं और दूसरा है आईश्मान के अंतरगत 7 लाख रुपे प्रती वर्ष चिकित सा भीमा कवर परदान किया जाता है गलत क्योंकि इसमें 7 लाख नहीं बलकि 5 लाख प्रती वर्ष चिकित सा भीमा कवर किया जाता है नेक्स्ट है इस तरह हमारा ऑप्षन D सही होगा नेक्स्ट है 1911 में लखनों में स्थापित कला एवम शिल्प महाविद्याले के प्रिचारे को महाविद्याले का सुर्य कहा गया इसका सही उत्तर होगा ऑप्षन C अथाथ सुधीर रंजन खस्तगीर सुधीर रंजन खस्तगीर को 1911 में लखनों में स्थापित कला एवम शिल्प महाविद्याले के प्रिचारे को महाविद्याले का सुर्य कहा गया था नेक्स्ट है वंदे मातरम योजना का संबंद किसरे है वंदे मातरम योजना का संबंद गर्वबती महिलाओं के निश्रल कुप चार से है इस योजना की शिरुवात 9 फरवरी सन 2004 को की गई थी नेक्स्ट है उतर प्रदेश में उर्दु अकात्मी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? उतर प्रदेश में उर्दु अकात्मी की स्थापना 1972 में की गई थी? इसकी स्थापना लखनव में की गई थी? नेक्स्ट है सूची एक को सूची दू से सुमेलित कीजिए सुची एक में सनस्थान और सुची दो में उनसे सम्मन्दित उसकी आवस्तिरी दे रखिया आपको बताना है कि कौन सा इसमें सही सुमेले थे भारते इंदू नाट्टे अकेडमी प्रियागराज नहीं भलकि लखनाओ में अवस्तित है निराला आर्ट गैलरी लखनाओ भलकि प्रियागराज में अवस्तित है भारते राष्ट्य लोग कला परिश्यत भारते राष्ट्य लोग कला परिश्यत बरान थी जो की एकदम सही स तुमेलित हैं और इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा option B दो, एक, तीन और चार next है उत्तर पृदेश में अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक जिला कौन सा है उत्तर पृदेश में अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक जिला जोकी बारा बंकी है और गाजेपुर जो कि प्रिदेश का एक मात्र अफिम्त का रखाना है नेक्स्ट भारते गर्ना अनुसंदान सहंस्थान की स्थापना कब की गई थी इसकी स्थापना 1952 में की गई थी जो की लखनों में आवस्तित है इस थरह option 6 का सही उत्तर होगा नेक्स्ट है उत्र पृदेश में बनाएगए मंडलों की नविन्तम सक्या कितनी है उत्र पृदेश में 18 मंडल के साथ जिलो के सैंख्या 75 है और उत्र पृदेश की राजधानी क्या है यह आप हमें comment box में बताएंगे नेग्स्ट है, ओतर प्रिदेश मैं NINRI अप्रवासी भारती विभाग का गठन कप किया गया था, और ऑज का लास्ट पोशेण चोकी है, बटेश्वर नामकिस्थान के संदर्व में निमली की कत्म पर विचार कीजिए आपको बताना है कि इनमे से कौन से कतन बटेश्वर नामकिस्थान के बारे में सत्य है बटेश्वर यमना के तरट पर इस्थित मंदिरों का शहर है यह एक्दम सही है क्योंकि बटेश्वर में काफिया देख माता में मंत्र अवस्थित है बटेश्वर अपने बार्षी पशुमेले के लिए प्रिस्थ है यह आपको पता है कि उतरप्रदेश में पशुमेला जो कि बटेश्वर में अयोजित किया जाता है बटेश्वर 22 वे जहन 33 धंकर नेमी चंदर का जनम इस्थान है यह भी कतर ठीक है इस तरह ओक्षन डी अर्थात इसके तीन वी कतर ठीक है इस तहरा हमारी टेश्टरियूस नमबर दो जो की जोग्रफी जे संबन्द थी यूबी PCS RO-ARO के लिए कंप्लीट ट्रा दी गई है यदि आपको हमारी वीडियोस प्रसंद आती है तो आप हमारे टेलेग्राम चैनल को जोइन कर सकते हैं और इसी के साथ यदि आपको हमारी PDF चाहिए तो आप हमारे टेलेग्राम चानल को जाइन कीजिए और हमारे चानल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले हैं धन्यवाद